इंडिया लीगल प्रिजेंट्स कोर्ट्स राउंड आप सुप्रेम कोर्ट ने प्रवतान निदेशाले के निदेशक संजुकुमार मिश्रक के कारिकाल विस्तार को अवैद करार दिया है हल्कि कोर्ट ने साथ ही विध्या की सरी एडिय निदेशक के कारिकाल में बदलाव को सही ठहराया सुप्रिम कोर्ट ने दो हजार एकीस के फ़सले की आदेश का उलंगन करने के लिए प्रवतान निदेशाले के प्रमुखा एसके मिश्रा की कारिकाल को दियेगा वस्तार को अवैठर आया फैसले में कहा गया था कि उन्हें और वस्तार नहीं दिया जाना चाहिए शीर्ष अदालत ने मिश्रा की एक्स्टेंशन को अवैधा बताते हुए एडी निदेशक इस अपद पर 31 जुलाई 2023 तक बने रह सकते हैं कहा साती जात ताकि सुच्चार हो सकता परिबातन हो सके केंद्र सरकार को कोट से बड़ा जटका लगा है सुप्रीम कोट ने एडी चीफ संजर मिश्रा को तीसरा सेवा विस्तार देने का आदेश शर्प्रत कर दिया कोट ने कहा कि एडी चीफ का तीसरी बार सेवा विस्तार सही नहीं है अदालत ने कहा कि एडी निदेशक का तीसरी बार सेवा विस्तार अवैद और कानून में अमान्य है सुप्रीम कोट ने कहा, एडी निदेशक संजे कुमार मिश्रा का तेवा विस्तार अवैद है, लेकिन वो 31 जुलाई 2023 तक इस बद पर बने रहेंगे, ताकि सुचारू परिवर्तन और सत्ता हस्तान तरण सुनिश्चित किया जा सकें, क्योंकि आने वाले समय में FATF की होनी है, हलांकि सुप्रीम कोट ने सरकार को राहत देते वे, विस्तार के नियम वाले कानून में संजोधन को सही माना है। ये फैसला था डॉक्टर जया थाकोर बनाम भारत संग और अन्य। न्यायमूर्थी बियार गवई, न्यायमूर्थी विक्रमनाग और न्यायमूर्थी संजय करोल की पीछने माना कि मिश्रा को दिया गया विस्तार इस संबंद में सुप्रीम कोट की एक खंड़ पीठ रोग दिया गया था। संजय कुमार मिश्रा को एक साल का एक्स्टेंशन दिया था। ग्रूप से केंद्र सरकार को कहा था कि बाद में विधाई परिवर्तन पहले के फैसले संशोधित करने का आधार नहीं हो सकता है। सुप्रीम कोट ने काहा कि जमु कश्मीर राज्जु को विश्विश्व दर्जा देने वाले समवथान के अनुछे 370 को निरस्त करने को चुनौती देने वाली याजुकाओ पाद 2 अगस्त से रोज़ाना सुनवाई होगी। प्रधान्यादीश दिवाई चन्द चूड की अध्यक्षता वाली पांचा नियाई थीशो की समवथान का पीठ ने लिखित दलीले देने के समय सीमा 27 जुलाई तैकी है। सुनवाई हफते में तीन दिन मंगलवार, बुद्वार और गुरुवार को होगी। सुप्रम कोच ने कहा कि केंद्र में जम्बू कश्मीर के हालात को लेकर दाखिल नए हलफनामे को लेकर सुनवाई नहीं करेगा। सुनवाई के दौरान केंद्र ने कश्मीर के हालात पर हलफनामा दाखिल किया। केंद्र सतकार ने जम्बू कश्मीर में अनुच्छे 370 निरस्त करने के फैसले को सही ठहराते हुए कहा। के इस कदम से जम्बू कश्मीर के लोग शांती, सुम्रुद्धी और अस्थरता के साथ चीने के साथ अब परियाप्त आये भी अर्जुत कर रहे हैं। केंद्र का कहना है कि आजादी के बाद जम्बू कश्मीर के लोगों को पहली बार देश के अन्य हिस्सों में रह रहे देशवास्यों की तरह ही समान अधिकार मिले हैं। केंद्र सरकार ने कोट को बताया कि जंबो कश्मीर में आतंकबाद के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीती अपना ही जा रही है इतना ही नहीं जंता की बहतरी के लिए कई योजनाय शुरू की गई है गाटी में और ध्योगिक विकास के लिए केंद्र ने 28 करोड चार सो लाक रुपए देने का बज़ेट रखा इसके अलावा जंबो कश्मीर के लिए अब तक 78,000 करोड रुपए के निवेश का प्रस्ताव भी आ चुका है CGI के अध्यक्षता वाले पांच जिजों के सम्वधान पीछ ने कहा कि 2 अगस्त से इस मामले की सुनवाई शुरू करेगा CGI ने कहा मामले पर सुनवाई शुरू होने से पहले सभी हलफ नामे और जवाबी हलफ नामे दाखिल किये जाए नहीं तो सुनवाई के अंतिम समय तक जवाब दाखिल होते रहते हैं CGI ने कहा Common Convenience Compilation तयार किया जाएगा जिसमें याचिका करताओं की और से वकील प्रसन्न और रिस्पोंडेंट्स की और से वकील कन्व अग्रवाल के पास 27 जुलाई तक सभी पक्ष अपने जवाब दाखिल कर सकते हैं इसके बाद कोई भी हलफ नामस विकार नहीं किया जाएगा केंद्र सरकार की और से सॉलिसेटर जनरल ने कहा सुप्रिम कोट से 370 हटने के बाद कश्मीर के हालात में कितना बदलाव आया है उसको लेकर जानकारी दी गई है सुप्रिम कोट की समवधान पीछ ने कहा कि मामली से जुड़े सभी दस्तवेस पेपरलेस फाइल किया जाए सभी पक्ष अपने जवाब इलेक्ट्रोनिक मोड में फाइल करे सरकार की और से ये साफ किया गया है कि हाला कि आर्टिकल 370 लागो होने के बाद जम्मु कश्मीर के बदले हालात को लेकर सरकार ने जवाब ज़रूर दाखिल किया है लेकिन इसको केस से जुड़े समवधानिक सवालों के खिलाब दलील के तोर पर इस्तमाल नहीं किया जाएगा मही सुप्रेम कोट पे पूजा स्थल कानून 1991 को चुनौती देने वाली जाचिका पर सुनवाई हो इस तोरान कोट ने केंद सरकार को जवाब देने के लिए तीन महीने का और वक्त दिया कोट ने कहा कि व्यवाधित धार्मिक सलो से संबंदित देश भार की वफिन अडालतों में lämbit वफिन मुकदमों और कानूनी कारवाई पर रोक लगाने के आदेश देने के लिए पूजा स्थल कानून का सखारा नहीं लिया जा सकता कोट ने कहा कि किसी भी अदालत में सुनवाई के दौरान ये बताना ज़रूरी हुगा कि सुप्रिम कोट ने पूजास्थल कानून पर रोक नहीं लगाई पूजास्थल विशेश प्रावधान अधिनियम 1991 को चुनोती देने वाली याचिकाओं के एक बैच पर सुप्रिम कोट में सुनवाई अदालत ने जवाबी हलफ नामने के लिए कींद्र सकार को फिर समय विस्तार दिया सुप्रिम कोट ने कहा कि केवल याचिकाओं के लंबित और कानूनी कारेवाही पर अंतरिम रोक का मतलब ये नहीं है कि अधिनियम पर रोक लगाती कई है उचनी कहा कि विवादित धार्मिक स्थलों से संबंदित देश भर की विभिन अदालतों में लंबित विभिन मुकदमों और कानूनी कारेवाही रोक लगाने का आके लिए पूजा स्थल विशेश प्रावधान अधिनियम 1991 का सहारा नहीं लिया जा सकता प्रदान न्यायदीश डिवाई चेंदरचू और न्यायमूर्ती पियस नर्स और न्यायमूर्ती मनोज मिश्रा कि ये कहा कि हर मामले के पक्षों को संबंदित अदालत से ये बता कर स्थगिन की मांग करने होगी कि पूजा स्थल अधिनियम लागू है और शीश अधा पर नहीं लगाई है कि टिपड़ी तब की जब वकील व्रंदा ग्रोवर ने कोट से कारेवाही पर रुख लगाने की याचिका पर विचार करने का आग्रह किया इस एक्ट की कई प्रावधानों के खिला कोट में याचिकाएं दायर की एक्ट के अनुसार किसी धार्मिक स्थल क मानिता को नहीं बदला जा सकता है भले ही 1947 में देश के आजाद होने से पहले वो किसी अनिता के धार्मिक स्थल को गिरा कर बनाया गया हो अदालत अश्वनी कुमार पाध्य की याचिका पर सुनवाई कर रही थी जिसमें आधिनियम को इसाधार पर चुनौती दी गई थी क जैनियों बौधों कानूनी उपचारों पर रुक लगाकर इतिहास के आकरमण कारियों के अवैद क्रत्यों को हमेशा के लिए जारी रखने की अनुमत देता है याचिका में ये बदा कि क्या अधिनियम की धार की उपधारा एक की द्वारा निधारित कट ओफ दिती 15 अगस चेद 32 के तहट कारिवाही की जो सम्विधान के तहट एक मौलिक अधिकार है क्या धारा चार की उपधारा दोका प्रावधान उन वादों अपीलों और कानूनी कारिवाही को जारी रखने की अनुमती देता है जहां पूजास्थल के धार्मिक चरित्र को बिगाड़ा गया नियायले ने कहा कि उसके द्वारा कोई पून स्थगन नहीं दिया जा सकता है केंदर सरकार को अपना जवाब दाकिये तीन दिनी का समय और दिया गया और मामले को स्थगित कर दिया गया स्थरेशन ऑफ इंडियान विमेन एन एफ आई डब्यू के हिस्से के रूप में प्रस कॉन्फरेंस में भाग लिया स्थार्प दवे ने समविधान के अनुचे 32 के तहट दिक्षा द्रवेदी द्वारा दायर क्या चिक्काव का उलेक किया जिसमें सुरक्षा की मांग की गई थी कोट ने आदेश दिया कि पकेल दिक्षा द्रवेदी के खलाब कोई दंडात्मक का रवाई न की जाए प्रधान जया अन्यादी श्या ने सॉलिसिटर जोर्नल से का है कि वह हमारी बार की सदस्य है उसने लगभग 14 साल की प्रेक्टिस की है आपको F.I.R. के बारे में निर्टेश श्या मिल गई है बताय जाता है कि NIFW टीम इस निश्वकर्ष्मन मनिपूर पहुंची कि मनिपूर में कुछ इन सखटना है राजजी प्रायूचित थी देवे ने कहा कि उन प्रेक्टिस में 4 साल हो गए में कम्यूनिस्ट पार्टी से जुड़ी नाशनल फेडरेशन ऑफ इंडियन प्रूमिन की तीन सदस्य टीम का हिस्सा है दिल्ली में प्रस कॉंफरेंस आयूचित की गई हमें पता चला कि भारते जन सहीता आईपीसी की धारा 121-A, 124-A, 153-A और 153-B के तहट आरोप दर्ज किये हैं दो आप राधों के लिए आज जीवन कारवाज की सजा है CGI चन्दिचूर ने भारत के सॉलिसिटर जोर्नल तुशार महता को संबोधित करते हुए कहा कि मस्टर सॉलिसिटर आप मड़ेपूर राज की ओर ते पेश को रहे हैं वे हमारी बार की सदस्ते हैं उसने लगभग चार साल की प्रेक्टिस की है आपको F.I.R. की बारे में निर्तेश मिल गए हैं स्पीच उसे गिरफतार न करें SG महता ने कहा कि अनुछे 32 या चुका पर विचार करना न्यायाले का विशेशा धिकार है वह ने आगे कहा कि लेकिन ये कहना कि मड़ेपूर हाइपूर जाना संभफ नहीं है सही नहीं हो सकता क्योंकि कॉले ना गौंसाल विजाद बहां गए और उसी मामले पर पहस की जिससे कठनाई पैदा होई हमें ये धार्ना नहीं बनाने चाहिए कि हाईपूर नहीं चाह सकता मैं सेबी ने अदानी हिंटनबर्ग मामले की संबंध में सुप्रेम कोर्ट के समक्ष 41 प्रष्टों का हलफ नामा दार किया सेबी ने अपने हलफ नामे में शिर्ष अदाले से उचत आदेश भी मांगा है और सेबी की तरफ से पेश सॉलसेटर जोर्नल से सीज़याई ने पूछा कि सेबी की तरफ से जो जाँच चल रही है उसकी स्टेटर क्या है सॉलसेटर जोर्नल ने मामले की सुनवाई को टालने की मांग करते हुए कहा कि सुमवार के शाम को हमने जवाब फाइलिंग के तहत दाखिल किया है इस पर पूट ने कहा है कि सभी पक्षू को सेबी ने जवाब की कौपी देने को कहा और प्रशान भूशन ने कहा कि कमीटी के रिपोर्ट के मुताबिक सेबी की जाँच फेल है सेबी किसी साकरात्मक नतीजे तक नहीं पहुंच सकती है सीज़ाई नी आचिका करता कि उस तलीर को नकार किया जुसमें उन्होंने दावा किया कि कमीटी को एजनसी सपोर्ट नखी कर रही है उन्होंने कहा कि हमने 14 अगस तक जाँच पूरी करने का समेश सेबी को दिया है ऐसे में जाँच रिपोर्ट को आने दे सेबी को बीते 17 मई को तीन महीने का अतिरिक्ता वक्त तक दिया गया था बता दे आपको कि हिंदिन्बर्ग रिपोर्ट में आदाने समों पार लगाये गए आरोपो की जाँच के लिए सेबी को 14 अगस तक का समय दिया गया है ऐसे में सेबी ने मामले की जाँच के लिए अतिरिक्त 6 महीने की मांगती थी यमुना की सफाई से जुड़े उचसतरी समीती का अध्यक्ष उपरा जपाल को बनाए जाने के एंजीटी के फैसले के खलाफ दिली सरकार द्वारा याजिकापर सुप्रेम कोट ने सुनवाई करते हुए के जिवात सरकार को बड़ी रहात दी है ने यमुना की सफाई से जुड़े उचसतरी समीती का अध्यक्ष उपरा जपाल को बनाने के फैसले पर रोक लगा दी है NGT के फैसले पर सुप्रीम कोट ने रोक लगाई है साथ ही सुप्रीम कोट ने दिल्ली सरकार किया जिका पर नोटस जारी किया है दिल्ली सरकार की तरफ से वकिर अभिशेक मनु सिंग्दी ने NGT के आदेश पर रोक लगाने की मांग की थी दिल्ली सरकार ने सुप्रेम कोर्ट में National Green Tribunal यानि NGT के उस आदेश को चुनौती दी थी जिसमें यमुना सफाई के मामले में उपरा जिपाल को High Level Committee का ध्यक्ष बना गया था दिल्ली सरकार का कहना था कि NGT का ये आदेश दिल्ली में Governance की समवधानिक योजना और सुप्रेम कोर्ट की समवधानिक पीट के आदेश का उलंकन है हाल ही में सुप्रेम कोर्ट ने एक मामले पर फैसला सुनाते हुए कहा था कि दिल्ली में तीन विश्यों को छोड़कर बाकि सब विश्यों पर चुने हुई सरकार का धिकार है इसी साल जन्वरी के महीने में NGT ने एक आदेश चारी करते हुए यमुना नदी प्रदोशन के मुद्धे को हल करने के लिए दिल्ली में अलग अथौरिटी वाली इस कमीठी का गठन करते हुए उपराज जुपाल को इसका अध्यक्ष मना था के जवाल सरकार ने सुप्रेम कोर्ट में दायर की गई याजिका में कहा था कि दिल्ली सरकार यमुना के प्रदोशन को दूर करने और चारात्मक उपायों को लागू करने के लिए अंतर विफाग्य कौर्टनेशन की अविशक्ता को स्विकार करती है लेकिन NGT के आदेश क का मन करती हैं सुप्रेम कोट ने लखिंपूर की रिहिंसा मामले में च्वल रही मुकदमे के मद्देनजर केंद्रे मंत्री आजेक कुमार मिश्वरा के बेटे आशिश मिश्वरा को दी गई अंतरिम जमानत की अव्धी को बढ़ हत्या है बता दें आपको जस्टिस सूरेक और जस्टिस दिमागा दर्ता की खटपीट ने सीमिया एड्वोकेट मुकल रोतकी की दलीलों पर ध्यान दिया कि मामले के सुनवाई चल रही है आशिश मिश्वरा का प्रतिनिधित्व कर रही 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 है कई रिपोर्ट दायर की गई है हम जो कुछ भी कर सकते हैं व जिर्टों की और से पेश हुए वकील प्रशान भूशन में अदालत से कहा है कि अगर सुनवाई दिन पति दिन की आथार्पर की जाए तो यह तेजी से आगे पड़ेगी जिस पर रोतकी ने जवाब किया यहां सेंकडों और खजारों मामले है यह एक है और आपको बता दे कि उन्हें कहा कि यौर लॉड्शिप द्वारा इसमें तेजी लाए गई तै रोतकी ने प्रस्तुत किया कि मुकदमे में अभ्योजन पक्ष के गवाः को में से एक प्ररिक्शन के लिए उपस्तित नहीं हुआ उनके पक्ष के एक अभ्योजन पक्ष के गवाः नंबर चा साथ कुछ वासरिक गठनाईयां हो सकती है अदालत ने मामले को आगे के विच्चार के लिए 26 सितंबर तक के लिए पूस्ट कर दिया है अदालत ने मुकदमे की प्रगती और आरोपी के आत्रण की निग्जानी के लिए मिश्वर की जमानतिया चिका को लंबित रखा पिछ कि अब हम आपको बताते हैं कि मॉब लिंचिंग पर सुप्रीम कोट ने क्या दिशनरतेश दिये हैं इंडिया लीगल की वेब रिपूर्टर आपको पूरी जानकानी देंगे लिंचिंग हिंसा का एक रूप है जिसमें भीड बिना मुकदमा चलाए नयाय देने के भाने किसी ओफेंडर को अक्सर यातना देने और शारिक शती पहुचाने के बाद फासी दे देती है मॉब लिंचिंग को रोकने के लिए सुप्रेम कोर्ट ने कुछ गाइडलाइन्स दिया है इन तैसीन पुनावाला वर्सिस यूनियोन ओफ इंडिया 2018 में स्टेट गवर्मेंट्स लिंचिंग के घटनाओं को रोकने के लिए या उपाय करेंगे उनके प्रतेग जिले में एक सीनियर पुलिस ओफिसर को अपॉइंट करेंगे नॉडल ओफिसर लिंचिंग से डिलेटेड मुद्दो से निपटने के लिए ट्याटेजी तियार करेंगे जिसके लिए इंटर डिस्टिक मुद्दो को बीजी पी के ध्यान में लाएंगे सभी पुलिस ओफिसर्स की एड्यूटी होगी कि उस बीड को तोड़ दें और उसके ओपिनियन में वॉइलेंस करने की टेंडिनसी रखते हैं अंडर सेक्शन 129 ओफ सी आर्पीसी इसे के साथ कोर्ट्स रांडड़ को नहें ही अमस्कार India Legal प्रेस्ट प्रोट्स रूंद आप